डेढ़ साल पहले हरियाणा पुलिस के एएसआई महावीर प्रसाद आत्महत्या प्रकरण में आज दूसरे दिन सीबीआई की टीम बल्लभगढ़ में पहुंची और उसने घटनास्थल का दौरा किया। कल सीबीआई की टीम मृतक महावीर प्रसाद के घर पहुंची थी और परिवार तथा ग्रामीणों का बयान दर्ज किया था। अपने हाथ में केस आने के बाद सीबीआई का बल्लभगढ़ में यह दूसरा दौरा था। सीबीआई द्वारा लगातार सक्रियता से इस मामले में पूछताछ और कार्यवाही किए जाने से परिजनों में अब न्याय की उम्मीदें बढ़ गई हैं। दिखाई दे रहा यह नजारा बल्लभगढ़ में चंदावली गांव के पास आगरा नहर का है, जहां सीबीआई टीम के अधिकारी हरियाणा पुलिस के एएसआई महावीर प्रसाद के आत्महत्या प्रकरण में जांच करने पहुंचे। यहां सीबीआई की टीम ने परिवार के लोगों को बुलाकर उनके बयान दर्ज किए। महावीर प्रसाद ने 21 अप्रैल 2016 में पुलिस अधिकारियों की प्रताड़ना से तंग आकर आत्महत्या कर ली थी। मृतक के पास से मिले सुसाइड नोट के आधार पर स्थानीय पुलिस ने तब एक आईपीएस अधिकारी सहित 10 पुलिस अधिकारियों के खिलाफ मामला दर्ज किया था। बल्लभगढ़ के सदर थाने में तत्कालीन traffic Vinod Kaushik, DSP Satyavati, police inspector Babulal, Hardeep Hooda, Jagdish Prasad, थाने का मुंशी कुलवंत, एएसआई विकास सहित 10 लोगों के नाम शामिल थे। स्थानीय पुलिस ने तो यह मामला अपनी जांच में रद्द कर दिया था, लेकिन मृतक महावीर प्रसाद की पत्नी चंचल ने हार नहीं मानी और उसने सीधे सुप्रीम कोर्ट की शरण ली। कोर्ट के आदेश पर यह मामला सीबीआई के पास पहुंचा और सीबीआई ने दोबारा से उन सभी अधिकारियों के खिलाफ उन्हें धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया। मृतक के साले महेंद्र की माने तो पुलिस ने तो उनका केस रद्द कर दिया था, लेकिन सीबीआई द्वारा दोबारा केस दर्ज करने और इस मामले की जांच करने से अब उन्हें उम्मीदें हैं कि अब न्याय जरूर मिलेगा।
तो हाई कोर्ट ने आदेश दिए कि सीबीआई मुकदमा दर्ज करे। हरियाणा पुलिस ने अभी तक लोकल पुलिस ने कोई डेढ़ साल से कोई कार्रवाई नहीं की, ना कोई उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करी, ना कोई सस्पेंड के ऑर्डर करे।
तो क्या पूछताछ की है इन्होंने?
अब इन्होंने पूछताछ की है, डेड बॉडी कहाँ मिली, कहाँ जहर खाया, उसके लिए मौका देखने के लिए यहाँ पर आए हैं।
कहाँ पे मिली थी डेड बॉडी?
यही डेड बॉडी तो यहाँ जिंदा मिला था बेहोशी की हालत में, उसको फिर सर्वोदय हॉस्पिटल ले गए, वहाँ एक घंटे बाद उसकी डेथ हो गई थी।
हाँ। तो क्या आश्वासन दे रहे हैं लोग?
आश्वासन दे रहे हैं कि इसमें टाइम तो लगेगा, बाकी ठीक से जांच की जाएगी।
कार्रवाई होगी आरोप में।
हाँ जी,
क्या लगता है आपको कि भाई अब उम्मीद बंधी है आपकी कुछ?
हाँ देखो उम्मीद तो जगी है कि जैसे कि सीबीआई के लिए कहते हैं लोग कि सीबीआई अच्छे से जांच करेगी तो उम्मीद तो बनेगी।
लगभग आठ महीने।